हेलो बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने channel RN GK Hub में। आज हम देखने वाले हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका अंग्रेजी कक्षा 5 का पाठ 9, जिसका नाम है in the service of the nation. तो आइए बच्चों अपन इसके क्वेश्चन आंसर हल करते हैं। पर हाँ, यदि आपने वीडियो, वीडियो को अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, इससे मेरे आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। तो बच्चों अपन देखते हैं सही विकल्प चुनकर लिखो। Multiply choice question. Question number 1, Lal Bahadur Shastri become the prime minister of India in 1964, 1965, 1966, 1968। तो इसका आंसर अपन लिखेंगे 1964। क्वेश्चन नंबर 2, the British government decided to release Babuji on parole. Answer है and the accepted but he obeyed but he refuse he disobeyed. तो इसका आंसर आप लिखिए बट ही रिफ्यूज्ड, सी वाला। अब बच्चों अपन देखते हैं very short answer type question. निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक या दो शब्दों में लिखना है। क्वेश्चन नंबर 3, write the noun form of honest. तो ऑनेस्ट का नाउन फॉर्म लिखना है तो आप लिखिए ऑनेस्टी। क्वेश्चन नंबर 4, which slogan was given by Shastri ji? जय जवान जय किसान और डू और डाई। ये किसके नारे थे? जय जवान जय किसान। शास्त्री जी का नारा कौन सा था? जय जवान जय किसान। डू और डाई किसका था? वो तो श्री गांधी जी का था। Question number 5, when was Shastri ji awarded Bharat Ratna? Answer में आप लिखिए इन 1966। उनको भारत रत्न कब प्राप्त हुआ? 1966 में। Question number 6, rearrange the letter to make meaningful words. तो अपन को इसका मीनिंग लिखना है, मतलब सही से जमाना है। तो और इसी इसमें ये क्रम से लिखना है, रिरेंज करना है, क्रम से जमाना है। तो इसमें आप लिखिए सर्विस और इसमें लिखिए कंट्री। अब आइए बच्चों अपन देखते हैं फिर से निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक दो वाक्यों में। Short answer type question. Question number 7, what did Shastri ji opt to go to jail और to take care of his son? तो आप लिखिए इसमें Shastri ji opted to go to jail. Question 8, What was dearer to Shastri ji than his daughter? Answer में आप लिखिए his country was dearer to him than his daughter. अब सही प्रीपोजिशन चुनकर खाली स्थान भरना है। Choose the correct preposition and fill in the blanks. At, in और ऑन। तो पहले में आप लिखिए there is a book on the table. दूसरे में लिखिए the train jeeps at seven o'clock. और तीसरे वाले में लिखिए the rabbit is in the garden. Question number दस, what was Lal Bahadur Shastri commonly called? तो आंसर में आप लिखिए, मतलब ये है कि लाल बहादुर शास्त्री को क्या कह के पुकारते थे। आप लिखिए लाल बहादुर शास्त्री कॉमनली कॉल्ड बाबूजी, इनको बाबूजी कह के पुकारते थे। अब बच्चों अपन लॉन्ग आंसर लिखेंगे। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन से पाँच वाक्यों में लिखना है। Question eleven, rewrite the given paragraph using appropriate punctuation marks wherever necessary. तो यहाँ पे एक पैराग्राफ दिया हुआ है, इसमें अपन को पंचुएशन लगानी है, तो मैंने यहाँ पे लगा दिए, आप इसको देख के कर सकते हैं। अब question number twelve, he was Lal Bahadur Shastri honoured for his service to the nation. Answer में आप लिखिए Lal Bahadur Shastri died on 11 January 1966 at Tashkent. He was awarded Bharat Ratna in 1966 after his death. तो बच्चों ये आपका लाल बहादुर शास्त्री का पाठ पूरा हो गया है, पाठ 9, जिसमें लाल बहादुर शास्त्री के बारे में बताया गया है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको एक लाइक ज़रूर करना और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। ओके बच्चों, थैंक यू।